हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सलीम की गली और आज दोस्तों ये वीडियो भी सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और जिनोंने कमेंट किया है उनके कमेंट आप स्क्रीन पर भी देख सकते हो तो दोस्तों आज मैं अपनी सेंट्रों के अंदर एक आमरेस्ट इंस्टॉल कर और उसको लगाने के हमें फायदे क्या होंगे ये मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा और उसे आप कहां से पर्चेस कर सकते हैं और वो मुझे कितने का पड़ा है ये भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा और जो आमरेस्ट मैं अपनी गाड़ी के हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन नोटिफिकेशन को अन कर लेना ताकि जब भी मैं नियू वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और आप उस वीडियो को देख पाए सबसे पहले और साथी साथ दोस्तो इस वीडियो को हमारा आमरेश्ट और इस वीडियो के अंदर मैं इस आमरेश्ट के बारे में आपको पूरी डिटेल देने वाला हूँ इसके अंदर हमें क्या-क्या फीचर मिलेंगे और कैसा ये आमरेश्ट हमारा गाड़ी में लगने के बाद लगेगा ठीक है दोस्तो तो पहले जल्दी स हमें इसको अन्बॉक्स करके आपको दिखा देता हूँ तो ऊपर के साइड हमें मिलता है हमारा इस तरीके का है ठीक है दोस्तो इसको अभी यहां पर रख देते हैं और box के अंदर जो भी content है वो शारा निकाल लेते हैं तो इस box के अंदर हमें यह armrest का जो stand है वो मिल जाता ह और इसी के साथ यहाँ पर एक प्लास्टिक की प्लेट मिल जाती है जो के armrest के stand में ही लगेगी और दोस्तो यह हमारा stand है इसके अंदर यहाँ पर इसको adjust कर सकते हैं अपने car के according यानि कि यह किसी भी car में लग जाएगा और दोस्तो इसके उपर और बात करने से पहले मैं यहाँ पर थोड़ी सी जगा बना लेता हूँ इस box को रख देता हूँ side पे और दोस्तो यह हमारा armrest है इसको भी खोल कर देख लेते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है काफी सारे जो के हमारे stand में काम आने वाले है और दोस्तो इसके साथ ही हमें यहाँ पर मिल जाती है एक data cable जो के हमारे armrest को power supply देने में काम आएगी तो इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा अभी फिलाल इसके storage के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर हमें armrest के अंदर काफी सारा storage मिल जाता है यानि के space इसके अंदर आप अपना mobile भी और काफी चीजे इसके अंदर रख सकते हो बड़े अराम से और दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसके अगले feature की तो यहाँ पर आगे की side एक push button दिया गया है और प्लस इसकी 2 इंच यहाँ पर height भी बढ़ जाती है और दोस्तों यह वाला feature भी मुझे काफी अच्छा लगा है और इसको जैसे ही आप पीछे करते हो तो यह वापिस lock हो जाता है अपनी जगह पर और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके और features की तो यहाँ पर जैसे ही हम आगे की side देखते हैं तो हमें यहाँ पर 3 USB port मिलते हैं जिसमें से के 1 तो हमें power supply के लिए use करना पड़ेगा और 2 से हम अपने यहाँ पर mobile laptop या कुछ भी charge कर सकते हैं और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके पीछे की side तो यहाँ पर देख सकते हो 2 USB port हमें इस side मिलते हैं और 2 USB port हमें दूसरी side मिलते हैं इधर देख सकते हो यानि के total 4 USB port यहाँ पर हमें मिलते हैं जो के हमारे पीछे बैटने वाले आपके friends या family member अपने mobile को easily charge कर पाएंगे इन पीछे दिये गए USB port की मदद से और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके अगले feature की तो यहाँ पर देख सकते हो जैसे हम इसको पीछे की side pull करते हैं तो यहाँ पर हमारा एक glass holder मिल जाता है हमें जो के आप आगे बैट के भी use कर सकते हो और जो पीछे बैटने वाले बंदे यूज कर सकते हैं बड़ी आसानी से तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको इसको खोल कर दिखा दिये तो यह कुछ इस तरीके का दिखता है और जो पीछे बैटने वाले बंदे है इसको एजली यूज कर सकते हैं और दोस्तों इसको यहाँ पर बंद कर देते हैं और अब बात कर लेते हैं इसके अगले feature की तो दोस्तो मैं इसको यहाँ पर खोल लेता हूँ और इसका जो अगला feature है वो इसके armrest के अंदर है तो देख सकते हो दोस्तो यहाँ पर फी चोटे LED बल्फ लगे हुए है जिसे के हम रात में यूज कर सकते हैं और दोस्तो इनका जो mechanism है वो यहाँ पर एक push button लगा हुआ है जैसे ही हम अपने armrest को open करते हैं तो यह LED light glow करने लगती है और जैसे हम इसको बंद करते हैं तो वो push button push हो जाता है और यह light off हो जाती है automatic ठीक है दोस्तो और दोस्तो यह work कैसे इसको power कहां से मिलती है तो यहाँ पर इसका cap खोल कर मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर हमारे cell लगते हैं जो के हमारे घर के TV remote के अंदर लगते हैं तो दो cell यहाँ पर लगेंगे तो वो आपको market से लेकर इसमें लगाने पड़ेंगे अगर इन light को use करना है दोस्तो इस armrest के साथ इसमें battery मुझे नहीं मिली है हो सकता है आपको भी ना मिले ठीक है तो market से लेकर आप इसके अंदर cell लगा सकते हो तो यह तीनो LED बल्फ हमारे यहाँ पर glow करेंगे और इसका मज़ा ले पाएंगे हम लोग ठीक है दोस्तो और आप बात कर लेते हैं इसकी कुष्णिंग की तो देख सकते हो यहाँ पर हमें leather finish के साथ बहुती बढ़िया कुष्णिंग यहाँ पर दी गई है और इसकी जो build quality है यह भी बहुत अच्छी यहाँ पर हमें मिलती है और साथी में दोस्तो हमें यहाँ पर पीछे की side chrome finish मिल जाती है और यह chrome finish हमें चारो side मिलती है इसकी जो के एक बहुती premium look देती है इस armrest को और car के अंदर install करने के बाद एक luxury look भी हमें मिलने वाला है अपनी car के अंदर और दोस्तो अब तक मैंने इस armrest के आपको बहुत सारे feature और फायदे बता दिये हैं तो अब बात आती है इसको गाड़ी के अंदर install करने की तो दोस्तो जल्दी से इसको install कर लेते हैं तो एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा कैसे इसको assemble करना है तो वीडियो को बिल्कुल भी skip मत करना नहीं तो आपको ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा इसकी mounting कैसे करनी है तो सबसे पहले इसके stand को लेना है आपको तो दोस्तो आपकी गाड़ी का जो center console है उसकी चोड़ाई के हिसाब से आप इसको slide करके यहाँ पर इसकी चोड़ाई को बढ़ा सकते है ठीक है दोस्तो जितनी भी आपकी गाड़ी के center console की चोड़ाई होगी तो इसको यहाँ पर ऐसे slide करके इसकी चोड़ाई को बढ़ा लेना और उसके बाद अगला काम करना तो यहाँ पर मेरी गाड़ी के अंदर इसकी चोड़ाई बढ़ाने की जरूरत नहीं है तो यह इतना ही काफी है तो यहाँ पर मैं इसकी चोड़ाई नहीं बढ़ाऊंगा तो दोस्तों यहाँ तक तो बात आप समझ गए होंगे तो इसके बाद हमें क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ तो simply यह जो plate holder आपको दिख रहा होगा तो इसको उठाकर stand के उपर रख देना है और इसके अंदर यहाँ पर आपको 4 hole दिख रहे हूंगे अंदर की side ठीक है तो यह वाले जो 4 hole है इनमें चारों में एक एक screw आपको लगा देना है जैसे के मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ एक एक करके चारों screw को लगा लेना है और उसके बाद इनको tight कर देना है और दोस्तो ध्यान रहे screw को ज्यादा loose भी नहीं छोड़ना है और ज्यादा tight भी नहीं करना है क्योंकि यह plastic होता है अगर आप एक हज से ज्यादा tight करोगे तो यहाँ पर plastic हमारा यह तूट सकता है तो इतना ही tight करें जितनी बस जरूरत हो और दोस्तो इसको fit करने के बाद हमें जो अगला काम करना है यह जो हमारी plastic के plate हमें इसके अंदर मिलती है तो इसके उपर इसे mount करना पड़ेगा और इसके अंदर भी हमें 4 screw लगाने पड़ेंगे ठीक है दोस्तो तो इसको कैसे mount करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ तो simply इसको इसके उपर रखना है और जो नीचे वाले hole है इस plate के hole के साथ उसको match करना है और screw लगाने है तो दोस्तो इसके hole को हम कैसे match करेंगे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ तो plate के अंदर यह 4 उपरे हुए जो hole आपको दिख रहे हैं यह वाले hole हमें यह जो इसके अंदर आप legs देख रहे हो चार तो in legs के साथ उनको यहाँ पर match करना है और hole को match करने के बाद एक एक करके यहाँ पर चारो screw को आपको लगा देना है और screw लगाने के बाद एक screw driver से उनको tight कर लेना है और दोस्तो इतना काम करने के बाद जो हमारे armrest का stand होता है वो proper तरीके से तयार हो जाएगा यानि के इसके बाद हमें इसमें ज़्यादा कुछ अप करना नहीं है सिरिफ हमारा जो armrest है वो ही इसके उपर लगाना बाकी है तो armrest को stand के उपर fit करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ armrest के नीचे यहाँ पर दो sliding lock लगे हुए है जो के हमारे stand के उपर जाकर fit हो जाएंगे यहाँ पर मैं आपको stand में दिखा देता हूँ यह जो stand के उपर जो plate हमने लगाई है इसमें यह देख सकते हो दो सीधी line बनी हुई है एक यह वाली और एक दूसरे side बनी हुई है ठीक है दोस्तो तो इन में यह sliding lock हमारे जाके fit हो जाएंगे तो जल्दी से armrest को stand के अंदर fit कर लेते हैं तो दोस्तो simply हमें stand को कुछ इस तरीके से यहाँ पर पकड़ लेना है और इसके बाद जो हमारा armrest है उसको यहाँ पर धीरे-धीरे से इसके अंदर slide करके अंदर डाल देना है stand के तो यह कुछ इस तरीके से ऐसे slide होकर यहाँ पर अंदर चला जाएगा और दोस्तो जब यह थोड़ा सा अंदर चला जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा क्योंकि यह इतनी आसानी से अंदर नहीं जाता है अगर यह इतना lose होता तो दोस्तो यह कभी भी जटकों में निकल कर बाहर निकल कर गिर जाएगा मतलब stand के अंदर से तो इसमें थोड़ी सी आपको जान लगानी पड़ेगी तभी यह proper अंदर फिट होगा set करनी है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से set करनी है जो हमारी stand के उपर plate लगी हुए तो उसके बिल्कुल end पर हमारा armrest यहाँ पर आना चाहिए तो यह भी हमारा sheet belt का lock होता है वो भी भार आ जाएगा यानि के दोनों sheet belt के lock जो होते हैं वो हमें बाहर की side रखने है और उसके बाद जो दोस्तों हमारी seat होती है दोनों side की उनको थोड़ा थोड़ा सा हमें अपने side दवाना है और armrest को पीछे की side धकेलना है ताकि जो हमार armrest होता है वो sheet में बिल्कुल fix हो जाए तो दोस्तों sheet को क्या करना है आपको थोड़ा सा push करना है और armrest को उसके बीच में फचाना है ठीक है जैसे हमारा armrest बीच में फच जाएगा उसके बाद हमें क्या करना है gear को check करना है कि हमारे gear यहाँ पर अच्छे से डल रहे है या न जो नीचे चला जाए हमारा armrest ठीक है तो यहाँ पर इसकी setting कुछ इस तरीके से होनी है इसमें कोई screw नहीं लगना है और नहीं इसमें कोई fitting होनी है तो दोनों sheet के बीच में इसको फसा करे और यहाँ पर इसके उपर धीरे-धीरे से दबाव डालना है ताकि हमारा armrest का जो हम हमारी गाड़ी के अंदर armrest proper तरीके से fit हो चुका है और मैंने गाड़ी के अंदर बैट कर अपनी गाड़ी को थोड़ा सा चला कर भी देखा तो मुझे यहाँ पर gear shift करने में भी कोई दिक्कत नहीं आई इस armrest को लगाने के बाद और armrest हमारा यहाँ पर अच्छे तरीके से open हो रहा है मतलब मैं इसके storage को भी अच्छे से यहाँ पर use कर सकता हूँ और अब इसकी height बढ़ा कर भी देख लेते हैं यहाँ पर उससे तो कोई नुकसान नहीं है तो दोस्तो इसके जैसे push button को मैं दबाता हूँ तो इसकी यहाँ पर height जैसे बढ़ जाती है तो यहाँ पर ह armrest को power supply कैसे देनी है तो जो इसके अंदर हमें यह USB cable मिली थी तो उसको एक side हमें लगा देना है जो हमारे गाड़ी के अंदर charger लगा होता है उसके अंदर और दूसरी side हमें लगा देनी है यह जो armrest के अंदर तीन USB port आपको आगे के side दिख रहे हैं उन में से किसी भी एक में इसको लगा दोगे तो पूरे armrest के अंदर हमारे power supply मिल जाएगी और किसी भी port के अंदर आप इसमे USB cable को लगा कर अपने mobile या laptop को charge कर सकते हो तो दोस्तों जैसा के आपने वीडियो के अंदर देख लिया है कि armrest के अंदर क्या क्या feature है और कैसे इसको install करना है गाड़ी के अं लेकिन इसको गाड़ी में लगाने के बाद हमें क्या क्या नुकसान होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तों जादा कुछ नुकसान नहीं है जब आप armrest को गाड़ी के अंदर install कर लोगे तो आपको सिर्फ दो दिक्कत आने वाली है वो भी कोई major दिक्कत नह है तो गाड़ी की seat को adjust करने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है वो भी तब क्यूंके गाड़ी के बीच में armrest लगा होता है तो इतनी smoothly मतलब adjust नहीं हो पाएगी seat थोड़ा सा ध्यान रखके आपको adjust करनी पड़ेगी ठीक है दोस्तों और दूसरी दिक्कत जो आने वाली है व दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसके price की तो ये मैंने offline purchase किया है और ये मुझे पढ़ा है 1200 रुपय का मैं इसका link आपको description में दे दूँगा आप महा से जाके purchase कर सकते हैं वहाँ पर आपको ये 1300 से 1300 के बीच में पढ़ जाएगा तो दोस्तों comment करके जरूर बताना आपको इ अपनी गाड़ी के अंदर कुछ इस तरीके से armrest को install कर सकते हैं आज की वीडियो में फिलाल इतना ही अगली वीडियो आने तक के लिए बाए दोस्तों